हर हर संबू यहाँ पर आज की रीटिंग होने वाली है गाईज कि यहाँ पर आप चित्र में देख सकते हैं गाईज कि एक माइंड लाइन गई है और एक लाइफ लाइन गई है और माइंड लाइन और जो आपकी लाइफ लाइन है बहुत अच्छी तरह से जुड़ी हुई है तो जैसे आप देख सकते हैं चित्र में guys कि हथेली में दिमाग की रेखा और जीवन रेखा आपस में बहुत दूर तक और अच्छी तरह से जुड़ी हुई हैं ऐसे जो person होते हैं बहुती जादा sensitive होते हैं बहुती जादा emotional होते हैं अपने परिवार से अपने सदस्यों से बहुती जादा attach होते हैं वो अपने in-laws का अपने parents का बहुत जादा कहना मानते हैं कहना सुनते हैं लेकिन यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है guys कि यह सब होते अगर आपका जो लाइन है माइन लाइन जो है मार्स छेतर तक जा रहा है जैसे आप हतेली में देख रहे हैं काईस की मस्तिक सरेखा जो है डारेक्ट वो मंगल छेतर में चली गई है मंगल परबत तक पहुंची है तो इसका मतलब यह है कि आपका जो जो सेंस्टिविटी थी जो आप बहुती भावुप थे वो एक intelligent person की रूप में बदल जाएगी बहुती ज़्यादा आप में बुद्धि मता आजाएगी आप अपने life को बहुती practical की तरह जीएंगे और आप बहुती ज़्यादा powerful इंसान बनके निकलेंगे गाईस आप में पता नहीं कहां से बहुत ज़्यादा हिम्मत आजाएगा, courage आजाएगा, आत्मविश्वास आजाएगा, जो पहले आप भावुप थे, बहुती emotional थे, वो परिवर्थित होकर आप बहुती courage वाले, बहुती हिम्मत वाले, बहुती साहस वाले person बन जाएगे, आपको कोई भी काम करने में डर नहीं बहुत ज़्यादा आप अपने हिम्मत से करेंगे, यानि कोई भी ऐसा काम करेंगे तो उसमें हिचकेंगे नहीं, डरेंगे नहीं, साहस और आत्मविश्वास इश्वर के द्वारा, इस रेखा के द्वारा आपके अंदर कूट कूट कर भर जाएगा, जो कि आप पहले बहुत ज़्यादा आप सेंस्टिव थे, ये भाव जो है, बहुत ज़्यादा करेंगे बदल जाएगा, और आप एक बेस्ट पीपल के रूप में, एक बहुती करेंगे परसन के रूप में जाने जाएगे, यानि आपके अंदर आत्मविश्वास, साहस, करेंगे और जो साह जो है, मंगल जो है, आपके दिमाग को बहुती कुशाग बनाता है, तीब्र बनाता है, और आपके अंदर कॉन्फिदेंस लेकर आता है, जिससे कि आप उसका उप्योग करके एक बहुती पावरफुल इंसान के रूप में आते हैं.